हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel nursing adda में। सो Bihar paramedical 2022 का जैसा कि बोर्ड के ऑफिशियल नोटिस के अकॉर्डिंग कल हम सभी का first on seat allotment result को डिक्लेयर किया गया था। सो काफ़ी बच्चे इस चीज़ को लेकर बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं। कई ऐसे विद्यार्थी हैं जिनका फर्स्ट राउंड में कॉलेजेस अलॉट नहीं हुआ है। सो उन विद्यार्थी को क्या करना होगा और जो विद्यार्थी ऑटो Upgradation यस किए हुए हैं उनको क्या करना होगा और जो विद्यार्थी ऑटो Upgradation नो किए हैं उनको अब यहाँ पे क्या करनी होगी, सभी चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। और कई ऐसे भी विद्यार्थी हैं जिनके द्वारा ये पूछना है कि सर क्या हम सभी को चॉइस फिल फिर से करना होगा और इसका डेट क्या है। कई प्रश्न के साथ काफ़ी बच्चे यहाँ पे कंफ्यूजन में हैं। सो आज की जो ये वीडियो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। इस वीडियो में हम लोग हर एक चीज़ों के बारे में यहाँ पे जानकारी पाएंगे और साथ ही साथ आपकी जो भी डाउट्स है वो यहाँ पे क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो जैसा कि गाइज आप लोग इस वक्त देख सकते हो कि मैं इस वक्त बीसीसी के जो भी ऑफिशियल वेबसाइट है उसी के माध्यम से जो भी आपका डैशबोर्ड है यानी आईडी पासवर्ड आप लोगों को फिल करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आता है अपना first on seat allotment result को देखने के लिए। सो हमारे सामने स्क्रीन पे यही शो हो रहा है। सो आइए हम लोग सबसे पहले ऑटो Upgradation के बारे में हम लोग जानते हैं। एक विद्यार्थी है जिनको ऑटो Upgradation यस करवाना है। सो आइए पहले हम लोग ऑटो Upgradation यस करते हैं। उसके बाद आपको क्या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना होगा, जो भी आपको सेंटर अलॉट किया गया है। सो यस करने के बाद या नो करने के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना होगा। इस वीडियो में हम लोग सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे। सो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग इस चैनल पे नए हो, पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए। तो ऑटो Upgradation यस करने के पहले हम सभी को यहाँ पे जो भी सीट अलॉटमेंट रिजल्ट है उस पर हम सभी को क्लिक करनी होगी, ठीक है। सो आइए हम लोग इस पर क्लिक करते हैं। सो जैसे ही हम लोग इस पर क्लिक करेंगे सो हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलकर आएगा, जैसा कि आप लोग इसमें देख सकते हैं कि view seat allotment result complete है, यानी ये अपना सीट अलॉटमेंट रिजल्ट देख ली है, इसीलिए यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। उसके बाद यहाँ पे जो भी विलगिनेस सबमिशन है ये तो उनका इनकम्प्लीट है। फिर उसके बाद यहाँ पे download provisional seat allotment letter है वो भी इनकम्प्लीट है। तो आइए इनका मैं ऑटो Upgradation यहाँ पे यस करता हूँ, ठीक है ना। सो इसके लिए आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं सबमिट विलगिनेस जो लिखा हुआ है आपको इस पर क्लिक कर देनी है, ठीक है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करोगे सो हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं एक फ्लोटिंग यस Upgradation करके है और एक फ्रीज Upgradation not allowed करके है, ठीक है ना। सो ये दोनों का मतलब यही हुआ कि जब आप लोग ऑटो अपग्रेडेड यस करोगे सो आपको सेकेंड राउंड के लिए पार्टिसिपेट कर जाओगे, यानी सेकेंड राउंड में आपको तक वेट करना होगा। सेकेंड राउंड में जो भी कॉलेजेस अलॉट होंगे मे भी वही कॉलेजेस भी रह सकता है, चाहे आपको दूसरा भी कोई कॉलेजेस अलॉट हो जाए, ठीक है ना। जैसा इनका PMCH और यहाँ पे ANMCH है, ठीक है ना, और एक थर्ड में क्या था इनको जो कॉलेज अलॉट हुआ था तो SKMCH, तो इनको ये वाला कॉलेज यहाँ पे अलॉट हुआ था यानी SKMCH, ठीक है। सो अब इनका कहना था कि सर मुझे ऊपर वाले दोनों में से कोई एक कॉलेज चाहिए, तो PMCH या NMCH, तो ऑटो अपग्रेडेशन आप सभी को क्या करना होगा, यस करना होगा। तो आप लोग यहाँ पे ऑटो अपग्रेडेशन जैसे ही यस करोगे ना तो जो भी ऊपर वाले कॉलेजेस होंगे अगर इसमें सीटें बची रही आपके रैंक के अकॉर्डिंग, सो आपको यहाँ पे इस कॉलेजेस में सीटें मिल जाएगी सेकेंड राउंड में, ठीक है ना। बट अगर नहीं बची तो सेम आपका फिर से सेकेंड राउंड में यही कॉलेजेस अलॉट हो जाएंगे। तो आप सभी को पैनिक यहाँ पे नहीं होना है, बट इनका अपग्रेडेशन यस कर दिया जाए क्योंकि इनका DQ Kota से ये बिलोंग करती हैं, सो इनका यहाँ पे कॉलेजेस मिलने का काफ़ी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है। सो आइए इनका मैं विलगनेस सबमिशन यस करता हूँ, ठीक है। नहीं ऑटो अपग्रेडेशन आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देनी है, ठीक है। सो जैसे ही इस पर आप लोग क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा बच्चों, हाँ जी, यानी आपको इसमें पूछा जाएगा इंटर your password, तो जो भी इनका पासवर्ड है काउंसलिंग के समय दिया गया था वही पासवर्ड आप लोग इसमें डालकर फिल करोगे, ठीक है। सो आइए इनका मैं पासवर्ड को फिल करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए इनको पासवर्ड को फिल कर दिया गया है और उसके बाद आप सभी को सबमिट विलगनेस वाले पे क्लिक कर देनी है, ठीक है। सो आइए यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया और जैसे ही आप लोग इस पे क्लिक करोगे सो आपके सामने फिर से एक वेरिफिकेशन के लिए OTP मांगा जा रहा है। सो आपको फिर से यही OTP यानी मोबाइल पे आप लोगों को OTP send करवानी है और उसके बाद आपको जो भी OTP आएगा उसको यहाँ पे वेरीफाई करवाइएगा सबमिट विलगनेशन के लिए, तभी आपका यहाँ पे ऑटो अपग्रेडेशन की जो प्रक्रिया है वह यस हो पाएगी, ठीक है ना। सो आइए पहले इसको मैं फिल कर देता हूँ। जैसे ही OTP आप सभी ने फिल करोगे सो हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलकर आ जाएगा गाइज। इनका जो भी फ्लोटिंग यहाँ पे यस अपग्रेडेशन हो चुका है, ठीक है ना। इनको सेकेंड राउंड के लिए पार्टिसिपेट कर गई, अब इनको सेकेंड राउंड तक वेट करना होगा। बट काफ़ी विद्यार्थियों के द्वारा ये पूछना है कि सर क्या यहाँ पे यस हम सभी ने कर दिया तो हम सभी को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना होगा क्या, सर हम को फिर से चॉइस फिलिंग करना होगा? सो जी नहीं दोस्तों, आप सभी को यहाँ पे फिर से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नहीं जाना, क्योंकि यहाँ पे अगर नो किया गया रहता ऑटो अपग्रेडेशन तब आप लोग जाते हैं अपनी जो भी आपके डेट दिया रहेगा, जैसा कि मैं अभी दिखाऊंगा आपकी जो भी रिपोर्टिंग सेंटर होगा उस समय आपको जाना होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय। बट ये अभी नहीं जाएंगी, ये सेकेंड राउंड में जो भी इनको सीटें मिलेगी, जो भी कॉलेजेस मिलेंगे उसके बाद ही इनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना होगा, ठीक है ना। सो आइए आपको लाइव मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। सो जो भी आप लोग यहाँ पे नीचे में थर्ड नंबर में देख रहे हो download seat allotment order, so आप सभी को इस पर क्लिक कर देनी है, ठीक है। सो जैसे इस पर आप लोग क्लिक करोगे, ठीक है ना, सो जैसे इस पर आप लोग क्लिक करोगे तो हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। और आइए मैं इसे डाउनलोड करके आपको दिखाता हूँ। सो प्रोविजनल allotment letter को आप सभी को डाउनलोड करना है।
और जैसे ही डाउनलोड करोगे सो हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलकर आएगा, यानी इनका जो भी सीटें मिली थी, जो भी कॉलेजेस मिले थे, जो भी इनकी रिपोर्टिंग सेंटर थी या जो भी कॉलेजेस में इनको जाकर यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना था, सभी चीज़ इसमें क्लियर कर दी गई है, ठीक है ना। सो देखिए इनको जैसा कि मैंने आपको बताया GNM के लिए इनको कोर्स मिला था, ठीक है, वो भी SKMCH Muzaffarpur में कोर्स मिला था। बहुत ही अच्छा ये भी कॉलेजेस है, बट इनका कहना है कि सर मुझे पटना में ही चाहिए, सो इसीलिए इन्होंने Upgradation यस करवाया है, ठीक है। फिर उसके बाद अगर इनकी मैं यहाँ पे सेंटर की बात किया जाए, यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात किया जाए, तो रिपोर्टिंग सेंटर जैसा कि आप लोग देख सकते हो SKMCH Uma Nagar Muzaffarpur Bihar, इतना में इनका रिपोर्टिंग सेंटर था। रिपोर्टिंग डेट कब से था, तो 7/10 से लेकर 8/10 के बीच में इनको चले जाना था। बट यहाँ पे ऑटो Upgradation स्टेटस आप लोग जैसा कि देख सकते हैं यस किया हुआ है, तो इनको अब नहीं जाना है, इनको सेकेंड राउंड में जो भी आएगा डेट उसके बाद ही यहाँ पे इनको जाना होगा। फर्स्ट राउंड में इनको अभी नहीं जाना, इनको वेट करना होगा। उसके बाद कई विद्यार्थी अब ये पूछ रहे हैं कि सर क्या चॉइस फिलिंग फिर से करनी होगी, सर मेरा फर्स्ट राउंड में सीटें नहीं मिली है तो सर क्या हम लोग फिर से चॉइस फिलिंग करेंगे सेकेंड राउंड में? तो जी नहीं बच्चों, चॉइस फिलिंग की प्रक्रिया एक बार ही बोर्ड नोटिस निकालती है, एक बार में जो भी विद्यार्थी चॉइस फिलिंग किए हैं उनका यहाँ पे सीटें मिलेगी, और जिनका छूट गया है उनका आपसे चॉइस फिलिंग फिर से नहीं वो कर पाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद ऑटो Upgradation नो वाले बच्चे के लिए मैं बता दूं, जो भी विद्यार्थी ऑटो Upgradation, ठीक है ना, ऑटो Upgradation नो किए हुए हैं, ठीक है, यस वाले को तो समझ गए, जो भी नो किए हुए हैं उनको जो भी यह रिपोर्टिंग सेंटर दिया रहेगा जिस दिन से जिस दिन तक, सो उनको उसी दिन जाकर अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया को करवाना होगा, साथ ही साथ एडमिशन की प्रक्रिया को भी करवानी होगी, ठीक है ना। और अगर डॉक्यूमेंट्स की बात किया जाए तो एक सेपरेट वीडियो बना दी गई है, आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो कि आप सभी को फर्स्ट राउंड में डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेगी आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय, ठीक है। फिर उसके बाद जिन विद्यार्थी का फर्स्ट राउंड में सीट अलॉटमेंट रिजल्ट नहीं आया है वे क्या करेंगे, सो उनको यहाँ पे सेकेंड राउंड के लिए वेट करनी होगी, ठीक है ना। सेकेंड राउंड में जब सीट अलॉटमेंट रिजल्ट आएगा तो मे बी उनका भी यहाँ पे सीट अलॉटमेंट रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। सो I hope आप सभी को यह जानकारी बहुत ही अच्छा लगी होगी। बट आपके मन में कोई डाउट्स हो, कोई क्वेश्चन हो तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में या हमारे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन होकर वहां से भी पूछ सकते हो, जो भी हमारी टीम है आपकी पूरी सहायता करेगी, ठीक है ना। सो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ मिलूंगा एक नेक्स्ट वीडियो में। जब तक वंदे मातरम।